नमस्कार दोस्तों, मैं योगी पंडित और आप देख रहे हैं Technical Yogi pandit। तो चलिए दोस्तों, आज हम सीखेंगे घर के सभी नल को एक साथ कैसे रिपेयर करें, उसका लाइन का जो मेन प्रेशर है पानी का कम आ रहा है, उसको सभी को एक साथ कैसे रिपेयर करें, उसका प्रेशर कैसे बढ़ाएँ। तो देखिए दोस्तों, घर के अंदर सभी नल है, उसके अंदर बहुत कम मात्रा में पानी आ रहा है, उसका प्रेशर बहुत कम है। तो चलिए मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से मैं मात्र पाँच मिनट के अंदर पूरी लाइन को रिपेयर करने की जानकारी दूंगा। तो वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें, पसंद आए तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें, और पसंद नहीं आए तो डिसलाइक करें और कमेंट करके बताएं। तो चलिए सबसे पहले हम चलते हैं छत के ऊपर, जहां पर मेन टैंक लगा है, उसी के पास में जो मेन बाल लगा है उसी के पास चलते हैं। तो दोस्तों एक बात ध्यान दीजिए, अगर बाल के पास में जो एयर लाइन है वो बाल के बाद में लगी है तभी तो बाल बंद करना है, अगर पहले लगी है तो आपको पूरा टैंक खाली करना होगा। तो खाली करने के बाद दोस्तों मैंने बाल को बंद करने के बाद में जो लाइन के अंदर पानी है कम, सबसे कम हाइट वाली नल को चलाकर उसको खाली कर रहे हैं। तो ये पूरी लाइन अभी खाली होने वाली है दोस्तों। तब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर ज़रूर कर लें और वीडियो को लाइक कर लें और कमेंट करके हमें बताएं। तो हमारी लाइन दोस्तों अभी खाली हो चुकी है। अब हम चलते हैं वापस छत के ऊपर और सभी नल को दोस्तों आपको एक एक करके बंद कर देना है, एक भी नल चालू ना रहे। तो छत पे जाने के दोस्तों हमारे पास ये देखिए दो एसिड की बोतलें हैं, जो नमक तेजाब बोलते हैं उसको, ये लिए हैं। अब हम दोस्तों जो मेन लाइन की पास में एयर एयर लाइन लगी हुई है उसके माध्यम से हम इसको डालेंगे। तो दोस्तों एक चीज़ ध्यान रखें, अगर एयर लाइन हमारी बाल लगा है मेन बाल उसके बाद में लगी है तभी तो आपको बाल बंद करके लगाना है, और अगर एयर लाइन पहले लगी है बाल से तो आपको पूरा टैंक खाली करना है दोस्तों, और सावधानी के साथ काम करना है। किसी भी प्रकार की इस ये एक तरीके किस्म का जहर है दोस्तों, इसे सावधानी से काम में लें क्योंकि ये नुकसानदायक है और बच्चों की पहुंच से दूर ज़रूर ज़रूर रखें। तो दोस्तों हमने दो लीटर जो एसिड लिया है वो डाल दिया है। अब मैं चलता हूँ वापस अपने नल के पास में, तो देखता हूँ दोस्तों उसके अंदर ये जो एसिड है डाली है ये आ रहा है। तो इस नल में आ रही है दोस्तों, एक एक करके मैंने सब नल को चेक करना है। तो ये सबसे कम हाइट वाला नल है दोस्तों, जो टॉयलेट के अंदर होता है लगभग। दोस्तों मैंने सभी नल के अंदर चेक कर लिए हैं, इसमें सभी में एसिड आ रहा है। तो इसको हम 15 से 20 मिनट के लिए छोड़ देते हैं और बस 15 से 20 मिनट के बाद में दोस्तों हम जो एसिड डाले हैं उसके माध्यम से पूरी लाइन के अंदर जो काई वगैरह जमी है वो साफ़ हो जाएगी। तो दोस्तों हमारे 15-20 मिनट पूरे हो चुके हैं। अब हम इसको जो मेन कम हाइट में सबसे कम हाइट वाली नल है जो टॉयलेट के अंदर लगे हैं उसके माध्यम से वापस बोतलों में खाली करते हैं।
तो दोस्तों एसिड के अंदर देखिए इसका कलर ही चेंज हो गया है। इसके अंदर देखिए पहले एकदम साफ कलर था और इसके अंदर कलर बिल्कुल चेंज हो गया है, क्योंकि इसके अंदर काई वगैरह कट के सब आ गई है। तो हमने दोस्तों ये एसिड है जो बोतलों में वापस भर ली है। तो दोस्तों देखिए हमारे एसिड के अंदर ये कचरा है, आपको दिखाई दे रहा है, काई वगैरह कट के इस एसिड के अंदर आ गया है। अब हम दोस्तों जो टॉयलेट के अंदर सबसे कम हाइट वाले जो नल है उसके अंदर मेन लाइन को चालू करके पानी की जो बाल है उसको चालू कर दिया है और अब हम इसको अंदर से पानी चला रहे हैं। और जो एसिड है ये टॉयलेट के अंदर हम डाल सकते हैं, इसमें ज़्यादा कोई दिक्कत नहीं, लेकिन और जगह बच्चों से या किसी खाने की चीज़ से दूर रखें और इसे हाथ से न लगाएं, दस्ताने वगैरह कुछ पहन के लगाएं। तो ये देखिए दोस्तों हमने सब नल को एक एक करके चला दिए। इसका प्रेशर देखिए दोस्तों कितना हाई हो गया है। तो आज की वीडियो में इतना ही दोस्तों, अगले वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।